Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट्स को बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं टेबल्स के बारे में। इससे पहले हमने देखा था लिस्ट आइटम्स किस तरीके से काम करते हैं, आप लोग लिस्ट कैसे बना सकते हो ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड। आज हम बात करेंगे आप लोग टेबल्स कैसे बना सकते हो HTML के अंदर। और ये रही हमारी Playlist, जिसको आके आपको Bookmark कर लेना सो that easily accessible रहे, और चैनल को सब्सक्राइब करके आपको नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लेना, क्योंकि वीडियोस हमारी डेली आ रही हैं, आप किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस नहीं कर सकते हो। आज हम बात करेंगे टेबल्स के बारे में। टेबल्स आपकी कुछ इस तरीके से दिखाई देती हैं, आपने देखा होगा वेबसाइट्स के ऊपर, और ये बेसिकली एक टाइप के डेटा को बहुत ईजिली फॉर्मेट में दिखाने काम में आते हैं। तो आपके ऊपर हेडर्स हो सकते हैं, उसके बाद टेबल्स के अंदर कुछ आइटम्स हो सकते हैं, राइट। इस तरीके से यहाँ पे आपने कुछ नंबर लिख दिया, यहाँ पे सपोज करो टाइटल लिख दिया, यहाँ पे आपने कुछ डिस्क्रिप्शन लिख दिया। तो इस तरीके से अगर आप लोगों को टेबल्स शो करनी है अपनी वेबसाइट्स के अंदर, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं table tag का। उसके अंदर हम टी आर और टी डी ये दो टैग्स यूज़ करते हैं। टी आर बेसिकली होता है टेबल रो, टी डी होता है टेबल डेटा। तो ये सब हम देखने वाले हैं कैसे काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख लो मैंने एक टेबल बनाई है, ये हमारा table tag है। इसके अंदर मैंने नेस्ट किया है एक टेबल रो, तो इससे हमारी एक रो बन जाएगी टेबल की। तो सपोज करो अगर मैं बोलना चाहूँ कि हमारी अगर ये वाली रो है, ऊपर वाली रो, ये अगर मुझे रो बनानी है तो मैं उसके लिए एक टेबल के अंदर टेबल रो बनाऊंगा। एंड then अगर मुझे नीचे वाली रो बनानी है तो इसके लिए मैं एक दूसरा टी आर बनाऊंगा, और अगर नीचे वाली इसको और रो बनानी है तो उसके लिए मैं एक और टी आर बनाऊंगा। तो इस तरीके से आपको जितनी भी रोज बनानी है उसके लिए आप डिफरेंट डिफरेंट टी आर्स बनाओगे, और उनके अंदर अगर आप लोगों को डेटा शो करना है, जैसे अगर मुझे यहाँ पर डेटा शो करना है सीरियल नंबर, तो उसके लिए मैं एक टी डी बनाऊंगा, then title के लिए एक और T D, and then description के लिए एक और टी डी। इसको जरा देखते हैं कोड के अंदर। पिछली वीडियो में हमने ये देख लिया था, हमने देखा था किस तरीके से हम अनऑर्डर्ड लिस्ट बनाते हैं और ऑर्डर्ड लिस्ट बनाते हैं। इसको आप लोग चाहो तो मिनिमाइज़ कर सकते हो। मिनिमाइज़ करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, और यहाँ देख रहे हो आपके बगल में एक साइड बार है जहाँ पर नंबर्स लिखे हुए हैं, जिससे पता चल रहा है कि आप कौन सी लाइन के अंदर कोड कर रहे हो। इसी के पास आपको ये आइकन दिख रहा होगा जिसकी हेल्प से आप लोग कोलैप्स कर सकते हो किसी भी सेगमेंट को। तो मैं इस पूरे ओ एल को कोलैप्स कर देता हूँ सो that ये हमें बार बार डिस्ट्रैक्ट ना करे। तो इसको हम कर देंगे कोलैप्स। तो आप देख रहे हो ये पूरा का पूरा ओ एल जो है वो यहाँ पर कोलैप्स हो चुका है। यही फायदा होता है एक एडिटर का। इसको आप वापस जाके एक्सपेंड कर सकते हो एंड then collapse कर सकते हो। इसके नीचे हम लिखने वाले हैं अपने टेबल को, तो टेबल बनाएंगे टेबल, और इसके अंदर हम एमेट यूज़ कर सकते हैं। टेबल के बाद हम लिखेंगे ग्रेटर देन, और इसके अंदर हम लगाएंगे टी आर। सपोज करो मुझे इसके अंदर तीन रोज चाहिए और T R three and then enter. तो यहाँ पर हमारे टेबल के अंदर तीन टी आर्स बन चुके हैं। अब इन टी आर्स के अंदर मुझे डेटा डालना है। सपोज करो मैं पहली रो के अंदर डेटा डालता हूँ टी डी, जो कि सपोज करो मैं तीन टी डी रखता हूँ इसके अंदर, तो T D multiply by three, hit enter. तो मेरे पास यहाँ पर एक रो के अंदर तीन डेटा एलिमेंट्स आ गए हैं। तो इसको हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि हमारे पास एक टेबल है जिसके अंदर पहली रो के अंदर मैंने तीन डेटा एलिमेंट्स रख दिए। इसका मतलब इस वाली रो के अंदर तीन कॉलम्स होंगे जिनके अंदर ये वाली वैल्यूज आएंगी। सपोज करो मैं इसके अंदर वैल्यू रखना चाहता हूँ, तो इस तरीके से मेरे पास ये वैल्यूज़ हैं। और अब इनके नीचे मैं सब्जेक्ट्स मेंशन करूँगा कि मेरे पास कौन सा सब्जेक्ट था ये, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। तो सब्जेक्ट सपोज करो मैथमेटिक्स, जिसके अंदर मार्क्स थे लेट्स से 98 एंड पास्ट में हम लिख देंगे यस। एंड देन सेम चीज़ को मैं इसके नीचे वाली रो के अंदर भी कॉपी कर लूँगा। तो थर्ड रो के अंदर सेम चीज़ कॉपी पेस्ट, एंड यहाँ पर हम सपोज करते हैं लिख देते हैं इंग्लिश, यहाँ पर हम मार्क्स लिख देते हैं लेट्स से ट्वेल्व एंड यहाँ पर लिख देते हैं फेल्ड, तो नो। इसको सेव करने की जरूरत नहीं क्योंकि हमने यहाँ पर ऑटो सेव ऑन कर रखा है। यहाँ पर देखो ऑटो सेव ऑन है और साथ ही साथ हमने अपना लाइव सर्वर ऑन कर रखा है, तो वो पोर्ट 5500 पर चल रहा है। By the way live server चलाने के लिए आपको ये लाइव सर्वर वाले एक्सटेंशन को इंस्टॉल करना पड़ता है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे लाइव सर्वर को रन करना पड़ता है। उसके बाद आप अपने ब्राउजर में जाओगे तो आप इस वाले पोर्ट के ऊपर अपनी वेबसाइट को चलता हुआ देख सकते हो। और आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि हमारी यहाँ पर एक टेबल बन गई है। इस टेबल के अंदर सबसे ऊपर वाली रो के अंदर ये तीन चीज़ें हैं, उसके नीचे वाली रो के अंदर ये तीन चीज़ें हैं और उसके नीचे वाली रो के अंदर ये तीन चीज़ें हैं। तो इतना ही आसान होता है एक टेबल को बनाना। इस टेबल के बारे में अगर हमें और जानकारी लेनी है तो इसको भी हम सर्च करेंगे अगेन एमडीएन के ऊपर। तो टेबल एमडीएन, यहाँ पर आके हम पूरा का पूरा टेबल एलिमेंट के बारे में पढ़ सकते हैं कि टेबल एलिमेंट के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, कौन कौन से एट्रीब्यूट्स होते हैं, टेबल की स्टाइलिंग किस तरीके से करनी चाहिए। तो टेबल की स्टाइलिंग के लिए पहले कुछ एट्रीब्यूट्स हुआ करते थे HTML फोर के अंदर। HTML फाइव के अंदर वो सारे सारे एट्रीब्यूट्स हटा दिए गए हैं। आपको रिकमेंड किया जाता है कि आप CSS की हेल्प से आप लोग टेबल के अंदर स्टाइलिंग करो, तो बॉर्डर वगैरह लगाना है, आपको बैकग्राउंड लगाना है, इवन स्पेसिंग देनी है सेल्स के बीच में, पैडिंग वगैरह देनी है, तो वो सब आपको CSS की हेल्प से करना चाहिए, ना कि डेप्रिकेटेड एट्रीब्यूट्स की हेल्प से। डेप्रिकेटेड एट्रीब्यूट्स मैंने आपको बताए थे, वो एट्रीब्यूट्स होते हैं जिनका सपोर्ट अब हटा दिया गया है और उनको आपको यूज़ नहीं करना चाहिए अपनी मॉडर्न वेबसाइट्स के अंदर, क्योंकि उनका सपोर्ट कभी भी जा सकता है। इसी डॉक्यूमेंटेशन के अंदर अगर हम फर्दर रीड करेंगे तो यहाँ पर हम और भी चीज़ें पढ़ सकते हैं कि आप लोग किस तरीके से अपने टेबल बनाते हो, उसके अंदर आप लोग कैसे टीडी से अपना टेबल डेटा डिफाइन करते हो। टीडी की जगह पे आप लोग यूज़ कर सकते हो टीएच का, तो वो वाला सेल आपका बेसिकली हेडर बन जाएगा, मतलब वो थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा और आपको वो अलग से दिखाई देगा, स्टैंड आउट होगा वो बाकी एलिमेंट्स के मुकाबले। तो आप लोग उन सेल्स को हेडर बना सकते हो जिनके ऊपर आप एक्स्ट्रा फोकस करना चाहते हो। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर इन्होंने टी एच एनिमल्स लिखा है, तो ये एनिमल्स वाला जो पार्ट होगा ये थोड़ा सा आपको हाईलाइटेड और बोल्ड दिखेगा। यहाँ पर देख रहे हो एनिमल्स थोड़ा बोल्ड हो गया, एंड देन हिपोपोटामस है, एंड देन हॉर्स है। तो ये सारे सारे इन्होंने टी एच बनाए हैं। ये जो मेयर वाला पार्ट है इसको आपने सिर्फ टी डी बनाया होगा, देन स्टैलियन को भी टी डी बनाया होगा, एंड देन जो भी बोल्ड दिख रहे हैं वो बेसिकली आपके टी एच हैं। इनको जरा देखते हैं किस तरीके से काम कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मेरी वेबसाइट के अंदर जो सबसे ऊपर वाली रो है इसके अंदर जितने भी एलिमेंट है ये सारे सारे हेडर्स हैं, तो ये सारे सारे बोल्ड दिखने चाहिए। तो इसके लिए मुझे करना क्या होगा, कोड के अंदर आना होगा, यहाँ पर इसे फाइल एक्सप्लोरर कर देते हैं, एंड देन इन सभी एलिमेंट को टी डी से हटा के हमें टी एच करना होगा, ठीक है। तो टी एच इसको मैं करूँगा copy and then T H T H T H T H and then T H. इसको जरा हम यहाँ पर देखते हैं तो आप देख रहे हो सब्जेक्ट, मार्क्स और पास्ट ये सारे के सारे अपने आप बोल्ड हो गए। इसका मतलब ये हमारे टेबल हेडर्स हैं। इसके अलावा आप एक चीज़ और नोटिस कर रहे होगे कि इनकी टेबल के अंदर यहाँ पर ये बॉर्डर भी आ रही है, आप देख रहे हो ये लाइन बन के आ रही है। हमारी टेबल के अंदर ऐसी कोई लाइन बन के नहीं आ रही है। तो बाय डिफॉल्ट आपके टेबल्स के अंदर बॉर्डर्स नहीं दिख रहे होते हैं। अगर आपको बॉर्डर्स दिखाने हैं तो उसके लिए आप एक डेप्रिकेटेड एट्रीब्यूट का यूज़ कर सकते हो विच इज़ बॉर्डर.
तो आप लिखोगे बॉर्डर, और यहाँ पर अगर आप कुछ भी नहीं लिखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। और आप यहाँ पे एक बहुत अगली सा एक बॉर्डर देख रहे हो, तो सबसे बाहर वाला जो बॉर्डर है वो आपके टेबल का बॉर्डर है, एंड then जो अंदर वाले बॉर्डर्स हैं वो आपके एक्चुअली टेबल डेटा के बॉर्डर्स हैं, ठीक है। तो जितने भी टी डी एलिमेंट्स हैं उनके अंदर भी बॉर्डर्स लगे हुए हैं, तो इसीलिए आपको ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अगर आपको ये वाली स्टाइलिंग अचीव करनी है जिसके अंदर आपको ये सिंगल लाइन की बॉर्डर दिखाई दे रही है, तो उसके लिए हम अगेन CSS का ही यूज़ कर रहे होंगे। तो आप लोग आके यहाँ पर एक स्टाइल एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हो। स्टाइल एट्रीब्यूट एक ग्लोबल एट्रीब्यूट होता है जिसके अंदर आप लिख सकते हो बॉर्डर, और यहाँ पर हम डिफाइन कर सकते हैं सॉलिड, और इसको अगर हम यहाँ पर रन करेंगे तो हमारी टेबल अब सॉलिड बॉर्डर में दिख रही है। लेकिन यहाँ पर देख रहे हो सिर्फ टेबल के ऊपर बॉर्डर आई है। एक्चुअली हम चाहते हैं कि जितने भी टेबल हेडर्स हैं, इवन टेबल डेटाज हैं, इनके ऊपर भी बॉर्डर आए, तो उसके लिए मुझे अलग से वो बॉर्डर डिफाइन करनी पड़ेगी, एंड then collapsed वगैरह मेरे को ट्रू करना पड़ेगा। इन सब की बात हो जाएगी तो यहाँ पर CSS की बात हो जाएगी, ठीक है। CSS के अंदर मैं ज़्यादा घुसना नहीं चाहता अभी, क्योंकि हमने CSS के बारे में पढ़ा नहीं है। तो इसके लिए फ़िलहाल के लिए अभी हम ऐसे समझ लेते हैं कि यहाँ पर सिंपल ये स्टाइल नहीं है, स्टाइल वाले पार्ट को हटा देते हैं, और जैसे पहले यहाँ पर था बॉर्डर, इसको ऐसे ही रहने देते हैं फिलहाल के लिए, समझने के लिए। मैं आपको CSS दिखा के अभी कंफ्यूज नहीं करना चाहता कि CSS का सिंटैक्स कैसा होता है। वो हम जब CSS पढ़ रहे होंगे तो उसको अच्छे से पढ़ रहे होंगे। लेकिन अगर आपको खुद से पढ़ना है कि टेबल के अंदर स्टाइलिंग किस तरीके से काम करती है, तो आप इस वाले लिंक पर आ सकते हो, स्टाइलिंग टेबल्स, जहाँ पर इन्होंने अच्छे से बता रखा है कि टेबल की स्टाइलिंग किस तरीके से होती है। बाय डिफॉल्ट आपकी टेबल कुछ इस तरीके से दिख रही होती है, लेकिन इसके अंदर आपको स्टाइलिंग डालनी होती है। तो आप लोग यहाँ पर एक स्टाइल शीट के साथ उसका रेफरेंस करके एंड then इस तरीके की कुछ कुछ प्रॉपर्टी डाल सकते हो अपने CSS के अंदर, सो that आपको टेबल जो है वो थोड़ी स्टाइलिश फॉर्मेट में दिखे। तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ पर आप जाके पढ़ सकते हो कि ये किस तरीके से इसकी स्टाइलिंग काम कर रही है। हम अभी फिलहाल आगे बढ़ते हैं बिना ज़्यादा स्टाइलिंग के ऊपर फोकस किए। तो आप देख रहे हो इतना कुछ कुछ फंकी फंकी सा आप बना सकते हो टेबल के साथ। अभी हमारी टेबल कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है, इसके अंदर ज़्यादा स्टाइलिंग है नहीं, आ, लेकिन टेबल के अंदर कुछ और कंसेप्ट होते हैं, उनको भी ज़रा समझते हैं। टेबल के अंदर कुछ और टैग्स भी होते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ऊपर आपको एक हेडर दिख रहा है, ये सेक्शन थोड़ा अलग ही है। बीच में आपके कुछ बॉडी वाला पार्ट है जहाँ पर टेबल के कुछ कुछ रोज हैं, एंड then नीचे इन्होंने एक फुटर बना रखा है। तो इसी तरीके से हमें भी टेबल बनानी होती है। हमारे पास तीन टैग होते हैं, एक होता है टी हेड जिसके अंदर आप लिखते हो टेबल का हेड, एक होता है टी बॉडी जिसके अंदर ये पूरी की पूरी बॉडी आ रही होती है, और एक होता है टी फुट जिसके अंदर आपकी टेबल की फुटिंग आ रही होती है। ये सब हमने यहाँ पर लिखे हुए हैं, इनको जरा समझते हैं एक एक करके। तो ये तीन टैग होते हैं, एक होता है टी हेड, एक होता है टी बॉडी और एक होता है टी फुट। यहाँ पर हमने लिखा हुआ है T head element defines a set of rows defining the head of the columns of the table. T body, the T body element encapsulates a set of table rows indicating that they comprise the body of the table. And then last में है एक T foot, the T foot element defines a set of rows summarizing the columns of the table. तो यहाँ पर हम इन तीनों को एक एक करके देखते हैं कोड के अंदर। तो सबसे ऊपर वाली जो रो है इसको मैं टी हेड के अंदर अगर डाल दूंगा तो ये हमारा टी हेड बन जाएगा। तो T head enter, and then मुझे क्या करना है, इस पूरे पार्ट को उठा के command X and then command V. इससे क्या होगा, ये हमारे हेड वाले सेक्शन के अंदर आ जाएगा। उसके बाद वाला जो पार्ट है, सपोज करो ये वाला जो पार्ट है, मैं चाहता हूँ ये हमारा टी बॉडी के अंदर आए, तो उसके लिए मैं लिखूंगा T body and then enter. और ये जो बीच वाला पार्ट है, ये दोनों के दोनों जो रोज हैं इनको उठा के मैं अपने टी बॉडी के अंदर डाल दूंगा। एंड then last में हम एक फुटर बना सकते हैं, सपोज करो ऐसे टी फुट, और इसके अंदर हम बनाएंगे, सपोज करो एक रो बना लेते हैं टी आर, और इसके अंदर मैं दो टी डी बना लेता हूँ। आ, पहले टी डी के अंदर बना लेते हैं पास्ट, और यहाँ पर हम लिख देते हैं यस। ऐसा करते हैं इनको टी डी ना बना के ना इनको टी एच बना लेते हैं। तो गलती से क्लिक हो गया यहाँ पर टी एच, यहाँ पर भी टी एच, यहाँ भी टी एच और यहाँ भी टी एच, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कैसा दिख रहा है ये। तो आप यहाँ पर देख रहे हो हमारी ये टेबल कुछ इस तरीके से बन गई है। यहाँ पर ये ऊपर वाला पार्ट तो हमारा टी हेड के अंदर आ रहा है, ये दोनों दोनों पार्ट हमारे बॉडी के अंदर आ रहे हैं, और ये सबसे लास्ट वाला पार्ट जो है ये हमारे फुटर में आ रहा है। यहाँ पर मैं एक बात और पॉइंट करना चाहूँगा कि आपके कोड के अंदर ये टी हेड, टी बॉडी और टी फुट ये सब लिखने की कोई ज़रूरत होती नहीं है। मतलब अगर आप लोग इनको ऑमिट करके सिंपल इसको ऐसे भी लिख दोगे ना, मतलब टी हेड नहीं लगाया आपने, इसके अलावा अगर आपने ये भी नहीं लगाया, टी बॉडी भी नहीं लगाया, और आपने अगर टी फुट भी नहीं लगाया, इस तरीके से अगर आपने रखा इसे सिंपल, तो भी ये काम करेगा, ठीक है। अगर मैं इन सबको यहाँ से फ़िलहाल के लिए कमेंट कर देता हूँ, तो कमेंट करने के लिए हम लिखना है कमांड स्लैश, इससे हमारा जो कमेंट वाला पार्ट होगा ये हमारा ब्राउज़र रीड नहीं करेगा। तो आप देख रहे हो मेरा ये सिंपल सा बस एक टेबल है जिसके अंदर बहुत सारी रोज़ हैं, जिनके अंदर किसी किसी के अंदर तो हेडर है, किसी किसी के अंदर डेटा है। ये भी एक्जैक्टली सेम ही दिख रहा है, ये भी एक्जैक्टली सेम ही दिख रहा है। फिर डिफरेंस क्या है? डिफरेंस सिर्फ इतना है कि आप लोग इनको अब ठीक से अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो, आप लोग अलग अलग बिहेवियर दे सकते हो अलग अलग सेक्शन को अपने टेबल के अंदर। तो एक गुड प्रैक्टिस होती है बस, बट ये रिक्वायर्ड प्रैक्टिस नहीं है, ठीक है। तो इसको हम ज़रा वापस कमांड सेट कर देते हैं, तो वापस पहले जैसा करते हैं सब कुछ। तो बेसिकली समझ में आ रहा होगा कि ये बस एक रिकमेंडेड प्रैक्टिस है, बट ये एक रिक्वायर्ड चीज़ नहीं है। आपका ब्राउज़र तभी भी काम करेगा, आपका कोड तब भी काम करेगा जब आप ये तीनों चीज़ें ना भी लिखो तो। तो ये तो बहुत सिंपल था। इसके बाद जरा आप कुछ और एट्रीब्यूट की भी बात कर लेते हैं। तो अगला हमारा होने वाला है caption, col group and col. तो कैप्शन बेसिकली काम में आता है, आपको अगर टेबल के अंदर डिफाइन करना है कि टेबल किसके बारे में है, the caption element specifies the caption और the title of the table, तो ये उसके लिए काम में आता है। एंड then अगला हमारे पास होता है कोल ग्रुप। कोल ग्रुप की हेल्प से आप लोग क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स को अलग अलग स्टाइलिंग दे सकते हो। तो आप लोग चाहो तो पूरे के पूरे एक कॉलम को एक पर्टिकुलर स्टाइलिंग दे सकते हो। अदरवाइज अगर कोल ग्रुप आपके पास नहीं होता तो क्या करना पड़ता आपको, हर एक रो में आके किसी एक पर्टिकुलर कॉलम को अलग स्टाइलिंग देनी पड़ती है। तो कॉल ग्रुप की हेल्प से आप लोग वो करने से बच जाते हो। आप लोग बस एक जगह दिखा डिफाइन कर दो कि मेरा ये वाला कॉलम जो है वो इस तरीके से स्टाइलिंग होनी चाहिए, एंड then वो पूरा का पूरा कॉलम एक स्टाइलिंग को फॉलो करेगा, ठीक है। तो कॉल ग्रुप के साथ हम कॉल को यूज़ करते हैं क्योंकि कॉल ग्रुप के अंदर आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स के ग्रुप को डाल सकते हो। तो एक होता है हमारे पास कॉल ग्रुप, एक होता है हमारे पास col. The col element defines a column within a table and is used for defining common semantics on all column cell. It is generally found within a col group element. तो कॉल ग्रुप एलिमेंट के अंदर हम ही कॉल को यूज़ कर रहे होते हैं। इनको जरा हम कोड में देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं किस तरीके से हमारा कैप्शन काम करता है। तो कैप्शन हम बनाते हैं हमेशा टेबल के अंदर हेडर से पहले कैप्शन, और इसके अंदर हम डिफाइन कर सकते हैं माई मार्कशीट। तो ये कैप्शन आपको सबसे ऊपर ही दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर देख रहे हो माई मार्कशीट, ये हमें सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है। तो ये बेसिकली इस टेबल का टाइटल हो गया है। इसके बाद हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं कॉलम ग्रुप, ठीक है। तो कॉल ग्रुप, और इस कॉल ग्रुप के अंदर हम डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स को डिफाइन कर सकते हैं। तो सपोज करो मेरा पहला कॉलम होगा, तो कॉलम बेसिकली एक एम्प्टी टैग होता है जिसके अंदर आपको क्लोजिंग टैग बताने की जरूरत नहीं होती, एम्प्टी एलिमेंट होता है। और इसके अंदर हम डिफाइन कर सकते हैं अपना स्पैन। तो स्पैन एट्रीब्यूट होता है इसके अंदर, जिसके अंदर हम डिफाइन कर सकते हैं हमें कितने कॉलम्स तक का कवर करना है इसके अंदर स्टाइलिंग, ठीक है। तो इस कॉल एलिमेंट के अंदर कितने कॉलम्स को हम स्टाइल करने वाले हैं, क्या हम एक कॉलम को स्टाइल करने वाले हैं, दो को, तीन को। तो बाय डिफॉल्ट ये सिर्फ एक सिंगल कॉलम को स्टाइल कर रहा होता है। अगर मैं यहाँ पर ये ना लिखूँ और सपोज करो मैं यहाँ पर एक स्टाइलिंग डाल देता हूँ, तो स्टाइल यहाँ पर हम हर एक को एक बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, बैकग्राउंड कलर लेट से ब्लू। तो ये हमारा CSS वाला पार्ट होता है, यहाँ पे हम स्टाइलिंग दे सकते हैं। तो मैंने क्या किया, एक कॉलम को मैंने ब्लू कलर का बैकग्राउंड दे दिया। इसको जरा रन करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर देख रहे हो एक कॉलम हमारा ब्लू कलर का कलर हो गया, तो इससे हमारे पूरा का पूरा एक कॉलम कलर्ड हो गया है, देख रहे हो। अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं, ये स्टाइलिंग मुझे इन दो कॉलम्स में पास करनी है, सब्जेक्ट और मार्क्स, इन दोनों के अंदर ये स्टाइलिंग होनी चाहिए, तो उसके लिए मैं स्पैन एट्रीब्यूट का यूज़ करूँगा, स्पैन इक्वल्स टू टू। तो इससे क्या होगा, ये वाला जो स्टाइल है ये दो कॉलम्स के अंदर स्पैन कर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हो ये दो कॉलम्स के अंदर ये वाला स्टाइल आ गया है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूंगा स्पैन इक्वल्स टू थ्री, तो यहाँ पर ये तीन कॉलम्स के अंदर ये वाला स्टाइल आ गया है। आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कॉल बना सकते हो, क्योंकि ये तो एक कॉल ग्रुप है, तो इसके अंदर आप लोग चाहो तो एक तो बना लो आप टू के लिए, और एक सिमिलरली आप डिफाइन कर सकते हो नीचे जो कि अगले वाले पे चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, और इसका कलर लेट्स से रेड कर देते हैं, ठीक है। तो इसको हम चलाएंगे तो यहाँ पर देख रहे हो दो का तो आपका ब्लू हो रखा है बैकग्राउंड और लास्ट वाले का आपका रेड हो रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका कॉल ग्रुप काम करता है, उसके अंदर आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कॉलम डिफाइन कर सकते हो। इसकी हेल्प से आप लोग डिफाइन कर पाते हो कि मुझे अपने कॉलम्स को किस तरीके से स्टाइल करना है, और स्पैन की हेल्प से आप लोग बताते हो कि मुझे कितने कॉलम्स को ये वाली स्टाइलिंग देनी है। आप लोग एक कॉल ग्रुप के अंदर जितने मर्जी कॉलम्स डाल सकते हो। इसके अलावा आप लोग अपने हेडिंग को अलग स्टाइल दे सकते हो। सपोज करो हेडिंग को हम स्टाइल देना चाहते हैं बैकग्राउंड कलर येलो, तो इससे क्या होगा, हमारा जो हेड है वो पूरा का पूरा येलो हो गया, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कितना फ़ायदा है इसका हेड का। इससे एक बार में हमारा पूरा का पूरा हेड कलर हो गया। और आप लोग चाहो तो अपने फुटर को अलग कलर कर सकते हो, तो style background colour equals to let's say ये वाला कलर यूज़ कर लेते हैं। और यहाँ पर देख रहे हो नीचे जो हमारा फुटर है वो अलग कलर हो गया। अगर आप लोगों को ये समझ नहीं आ रहा कि स्टाइल के अंदर मैं बैकग्राउंड कलर वगैरह कैसे लिख रहा हूँ, तो ये बेसिकली CSS है। अगेन CSS को जब हम समझ रहे होंगे तो ये बहुत ही ईजी हो जाने वाला आपके लिए, ये तो हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं। ये बेसिकली आपका इनलाइन CSS होता है, लेकिन इसकी टेंशन अभी मत लो। इसकी हेल्प से मैं बस बेसिकली आपको ये बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप लोग एक साथ सबके अंदर स्टाइलिंग कर सकते हो, अपने पूरे के पूरे हेडर के अंदर, अपने डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स के अंदर, अपने फुटर्स के अंदर। तो इन सबका बनाने का फ़ायदा क्या होता है। इन एट्रीब्यूट्स के अलावा हमारे पास दो एट्रीब्यूट्स और भी होते हैं जो मैंने अपने नोट्स में मेंशन नहीं किए हुए हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर रहे होते हैं। वो होते हैं बेसिकली कोल स्पैन और रो स्पैन। कोल स्पैन बेसिकली काम में आता है अगर आप लोगों को बताना है कि कोई टेबल डेटा दो कॉलम की जगह ले, तो वहाँ पर आप कोल स्पैन दो कर दोगे या तीन कर दोगे, जितना मर्जी आप कर सकते हो। And then row span use में आता है जहाँ पे आप टेबल डेटा को दो या तीन रोज की जगह देना चाहते हो, तो ये आप लोग टी डी के अंदर यूज़ कर सकते हो, ठीक है, या फिर टी एच के अंदर भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारा टी डी है, और जब हम इसे यूज़ करेंगे तो ये किस तरीके से दिखेगा। सपोज करो जैसे ये पास्ड है, मैं चाहता हूँ ये पास जो है वो नीचे दो कॉलम से जगह ले ले और जो यस है वो यहाँ पर खिसक जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, कोड में आऊँगा मैं और अपने टी एच के अंदर, ये जो पास वाला टी एच है इसके अंदर मैं लिख दूंगा कोल स्पैन टू, और इससे आप देखोगे कि पास जो है वो अपने आप ही खिसक चुका है, दो कॉलम की जगह ले रहा है और यस जो है वो यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर ये ज़्यादा सेंस बना रहा था, लेकिन आपका ये हमेशा सेंस बनाया जरूरी नहीं है। इस टाइप की चीज़ को आपने देखा होगा अपने कॉलेज के अंदर या स्कूल के अंदर टाइम टेबल्स वगैरह के अंदर, जहाँ पर कुछ इस तरीके की टेबल आपकी बन रही होती है, जहाँ पर किसी किसी कॉलम के अंदर दो कॉलम की जगह होती है, चार कॉलम की जगह होती है, किसी किसी डेटा के अंदर दो रोज़ या चार रोज़ की जगह होती है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो ये वाला जो डेटा है टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स, इसने एक्चुअली चार रोज़ की जगह ले रखी है और दो कॉलम्स की जगह ले रखी है। सिमिलरली गैस जायंट ने एक कॉलम की जगह और दो रोज़ की जगह ली है। आइस जायंट ने भी एक कॉलम की जगह और दो रोज़ की जगह ली है। तो ये इस तरीके से बन रहे होते हैं। अगर हम इसे इंस्पेक्ट करें तो आप इसे ईजिली पढ़ पाओगे, लेकिन इंस्पेक्ट करने से पहले I would highly recommend कि आप लोग जाओ और इस वाले को रेप्लिकेट करने का ट्राई करो, इस वाले टेबल को, और हम देखते हैं कैसे आप लोग कर पाते हो। आप लोगों के लिए बहुत ईजी रहने वाला है। बेसिकली करना क्या है, रो बाय रो चलना होता है, ठीक है। टेबल के अंदर पहले हम लिखेंगे पहला वाला टी आर, उसके बाद लिखेंगे नीचे वाला टी आर। आप नीचे वाले टी आर के अंदर आप पहली बार लिखोगे टेरेस्ट्रियल प्लैनेट और उसके अंदर लिख दोगे आपकी इसका रो स्पैन जो है चार है, कॉलम स्पैन दो है। उसके बाद आप मरकरी वगैरह लिख के आगे बढ़ोगे, लेकिन उसके नीचे वाली रो के अंदर आप लोग टेरेस्ट्रियल प्लैनेट को दोबारा से नहीं लिखोगे, आप लोग वीनस से लिखना स्टार्ट करोगे एंड आगे बढ़ोगे। बात समझ में आ रही है? इसको अगर हम एक बार इंस्पेक्ट करें तो यहाँ पे आपको और क्लियरली ये समझ में आएगा। यहाँ पर देख रहे हो हमारे पास ये टी बॉडी है, देन टी आर, यहाँ पर कॉलम स्पैन दो है, रो स्पैन चार है और ये इस तरीके से काम कर रहा है। देन इसके नीचे वाला जो रो है इसको हम देखेंगे अगर, तो ये सीधा वीनस से फिल होना स्टार्ट कर रहा है ये। उसके बाद वाली रो अर्थ से फिल होना स्टार्ट हो रही है। तो इसको आप जाओ और डुप्लीकेट करने का ट्राई करो अपनी वेबसाइट के अंदर। इसके बाद वाली वीडियो के अंदर हम एक मिनी प्रोजेक्ट बना रहे होंगे। जितना भी हमने अभी तक पढ़ा है उसकी हेल्प से हम लोग एक मिनी प्रोजेक्ट बनाने का ट्राई करेंगे। बेसिकली एक रेज्यूमे वाली वेबसाइट बनाने का ट्राई करेंगे, तो वो देखेंगे हम अगली वीडियो के अंदर।